वेल्कम फ्रेंट्स स्वागत अब सभी का साउथ मूवी निस प्रो में तो दोस्तों रिलीज होने जारी है रोकिंग इस्टार येस की मन्च अवेंड मूवी जिसका नाम है केजी एप चैप्टर टू और इस मूवी से लेकर एक लेटेस टर्बेर निकल कर आई है जबकि इस म अजितो में को देखने को मिलेगी और इस मूवी का कंप्रम लीजेट क्या है और आज के इस वीडियो में आप सबीन को बताने वाला हूँ इस मूवी की pop कंप्रम रीजे तो इस से पहले आप सबी मूवी को ही 17 mij a book का हमका कैसे देख पाउनगे दो इससे पहले हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें क्योंकि एक लाइक से बहुती ज्यादा मोटिवेशन मिलता है अगले वीडियो बनाने में और आप सभी हमारे चैनल पर नहीं हो तो कलो हमारे चैनल को सब्सक्राइब एड बेल आइकन को दबाना ना भुलेगा दोस्त और आज के इस व ठिलर्ड मूवी देखना पसंद करते हो तो इस मूवी को जरूर देखे जबकि इस मूवी के लीड कास्ट में दिखाए देंगे रोकिंग इस्टार या है स्रीनेती सेटी संजेदत रवीना टेंटन एंड परकास राज ये सभी इस मूवी के लीड कास्ट में दिखाए दें दोस्तों और इस मुवी को डायरेक कर रहे हैं परसांत नील और खबरों की माने की इस मुवी का बजट रखा गया है 500 करोर के आसपास जिससे आप अंदा जला सकते होगी यह एक बहुती बड़ी मुवी है दोस्तों और इस मुवी बहुती एक्शन भरपूर देखने को मिलेग और यह एक कर्णड़ा मुवी है दोस्तों और कर्णड़ा के साथ तामिल तेलगू एंड हिंदी के साथ इस मुवी को रिलीज किया जाएगा दोस्तों और यह एक पैन इंडिया मुवी होने वाली है दोस्तों अगर बात करें इस मुवी की रिलीज डेट की तो इस मुवी का रिलिज डेट था 16 जुलाई तो कोरोना के चलते इस मुवी का रिलिज डेट पॉस्पर्ण कर दिया गया था दोस्तों तो बात करें इस मुवी का कम्फरम डेट के बारे में तो इससे पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कि आज 29 जुलाई है आज संजेदत का वड़े है तो वड़े के दिन अधीरा का फर्स्ट लूप पोस्टर अफलोड कर दिया गया है दोस्तों तो आप सभी इस मुवी को हिंदि में देखना चाते हो तो इससे पहले comment box में जरूर बताना कि इस movie को संजेदत के वजए से देखना चाते हो कि walking star şoke के वज़ए से देखना चाते हो comment box में जरूर बताना दोस्त! अगर बात करें इस movie की release date की तो ये movie हम सभी को देखने को मिलेगी नौमबर या December में ये movie हम सभी को देखने को मिलेगी दोस्तो नौमबर या December में देखने को मिलेगी दोस्तो और इस movie से कोई भी latest update निकल कर आती है और सबसे पहले आप तक पहुचने के लिए कर लो हमारे चैन झाल झाल